आज हम बात करने वाले हैं कावा साकी निंजा ZX25R जो की है नए जमाने की निंजा 250R रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आप इस मोटर साइकल का साउंड एक्जाउस नोट चेक करिए उसके बाद मैं आपको सारी डिटेल्स दूँगा इस बाइक की अरुड़ की दो चेक की करिए तो आज इस review में मैं आपको सारी details दे दूँगा Ninja ZX 25R के features, performance and कब ये bike इंडिया में launch होगा के नहीं होगा Kawasaki अपने शांदार legendary bikes के लिए काफी famous है Kawasaki के 125cc से लेके 1400cc सब bike काफी popular हो चुके आज की date में अपने ही segment में इन में सबसे popular है Ninja series के bike Kawasaki की innovation and technology out of imagination है 1990 में इन्होंने ZX R250 को launch करा था जिसमें inline 4 cylinder को introduce करा गया था first time और इसमें जो engine use किया गया था वो 250cc engine था तब Honda, Suzuki अन Kawasaki में काफी टक्कर रहती थी ऐसे bike को first launch करने में 2000 में इस bike को discontinue कर दिया Kawasaki ने बट 2020 में company ने इस bike को relaunch करा अभी इस motorcycle को reveal किया गया है Indonesia and Thailand में क्या ZX 25R को इंडिया में launch करा जाएगा अगर ये bike इंडिया में launch हुआ इस bike का जो price है वो काफी ज़्यादा high रहने वाला है जिसके कारण उतनी ज़्यादा sales नहीं कर पाएगा ये bike बट ये bike एक टाइम पे सनामी ला देगा Indian motorcycle industry में इसमें आपको totally premium components का use देखने को मिलेगा so normal 250cc bike के comparison में इस bike का price काफी ज़्यादा high रहने वाला है Ninja ZX 25R किसी भी high-end sports bike को easily टक्कर दे पाएगा क्यूंकि इस bike का जो weight है वो काफी ज़्यादा low है and इसमें आपको in-line 4-cylinder भी मिल जाएगा इस bike में आपको high horse power भी मिलेगी ये bike काफी perfect रहेगा city ride के लिए and इसमें आपको excellent sound of exhaust भी सुनने को मिल जाएगा इस bike की जो front looks है वो काफी हस्तक inspired रहेगी H2 से and इसमें आपको aggressive fuel tank भी देखने को मिल जाएगा इसमें आपको adjustable front suspension भी मिलेगा and इसमें आपको clip on handlebars भी मिल जाते है and इसमें आपको easy handling भी मिल जाएगी अगर हम ZX25R के features की बात करेंगे इस bike में आपको fully twin LED headlight मिल जाएगी and इसमें आपको analog plus digital meter console भी मिल जाएगा इस bike में आपको slipper and assist clutch भी मिलेगा and इसमें आपको traction control भी मिल जाएगी इस bike में आपको dual channel ABS में मिल जाएगा अगर हम इस bike के disc size की बात करेंगे front में इसमें आपको 310 mm का single disc देखने को मिलेगा front disc का size इसमें आपको काफी जादा high देखने को मिलेगा as compared to other bikes अगर हम इस bike के rare disc size की बात करेंगे इसमें आपको 220 mm single disc देखने को मिलेगा tire size इसमें आपको front में 110 slash 70 slash 17 inches के aluminum alloy wheels देखने को मिल जाएंगे front tire में rare tire में इसमें आपको 150-60-70 inches के aluminum alloy wheels देखने को मिल जाएंगे rare tire में इसमें आपको dunlap GPR 300 के tires भी offer किये जाएंगे अगर हम इस bike के suspension की बात करेंगे front miss में आपको 37 mm का USD front fork suspension देखने को मिल जाएगा rare suspension में adjustable monoshock मिल जाएगा अगर हमें इस bike के specification की बात करेंगे displacement इस bike की आपको 249.8 cc के 16 valve inline 4 cylinder liquid cool fi engine मिल जाएगा power इसमें आपको 51 hp की power generate करेगा ये bike torque इसमें आपको 23 newton meter of torque मिलता है number of gears इसमें आपको 6 speed gear मिल जाएगे fuel tank इसमें आपको 15 liter का मिल जाएगा fuel tank overall weight इस bike का आपको 182 kg with fuel देखने को मिलेगा seat height इस bike में आपको 785 mm की मिलती है तो अगर आपकी height 5 foot 4 inch आपको इस bike को ride करने में कोई भी problem नहीं आएगी अगर हम इस bike की all over performance की बात करेंगे top speed इस bike में आपको 190 km per hour के साब से मिलेगी and 0 to 100 ये bike सिरफ और सिरफ 5.8 सेकंड में पहुंच जाएगा अगर हम इस bike के mileage की बात करेंगे इस bike की mileage आपको 25 km per liter के साब से मिलेगी इसकी mileage काफी कम रहने वाली है क्योंकि इसमें आपको inland 4 cylinder देखने को मिलता है इस bike का सीधा सीधा competition Honda CBR 250 RR के साथ देखने को मिलेगा and इसमें आपको high performance भी मिल जाएगी इस bike में आपको solid build quality भी मिलेगी इसमें आपको comfortable riding position भी मिल जाएगा अगर हम ZX 25R के price की बात करेंगे अगर ये bike made in India रहा तो इस bike का price आपको 5 lakh रुपीज देखने को मिलेगा अगर ये bike import कराये गया तो इस bike का price आपको above 8 lakh देखने को मिल जाएगा अगर हम इस bike के launch की बात करेंगे 2021 इस bike का launch company ने अभी इंडोनेशन थाइलेंड में ही किया है 2021 में ये bike आपको इंडिया में नहीं देखने को मिलेगा 2022 में company इस bike को इंडिया में launch कर सकती है क्योंकि recently company ने ZX-10R का new bike launch किया है इंडिया में तो इस bike को भी company इंडिया में launch कर सकती है हाँ उतनी जाज़ा sales नहीं होगी बट अगर company ZX-10R को launch कर सकती है तो इस bike को launch करने में क्या problem है तो फिलाल जो information मेरे पास थी मैंने आप से discuss की still आपके को doubts या कभी भी को question होते है आप मुझे Instagram पे direct message करें मैं आपको जूर reply दूँगा तो आज के लिए बस इतना ही